देश काम बजट एक फरवरी को पेशोने जा रहा है इस बजट को लेकर वितमंत्री निर्मला सीतर रमण ने तैयारियां पूरी कर ली है जहां एक तरफ कोरोना के बाद महंगाई ने जनता की कमर तोड रखी है तो वहीं स्पेशल ट्रेनों के नाम पर रेलवे ने किराय में बड़ोत्री की हुई है जिसके बाद लोगों की निगाहें इस बार के बजट पर भी ठीकी हुई हैं लोगों की क्या प्रतिक्रिया हैं आईए आपको दिखाते हैं और हम चाहते हैं कि इस बार एक ऐसा बजट हो जिससे हम लोगों को थोड़ा सा प्रॉफिक्ट हो विकॉज अब लास्ट यह तो आपको पता है पूरा फानेंसी लेयर हम लोगों कैसी चला गया बहुत से लॉसे जुए हैं बहुत से जॉबलेस हुए हैं अब दूसरी चीज अब लोगों की अफिक्षा यही है कि अपने खास करके अगर इंडिया की बात की जाए तो इंडिया में तो क्या है कि रेल नेटवर्क के कैसा नेटवर्क है जिससे लोग बहुत डिपेंड रहते हैं इस पर इस्टुडेंट जीमसी डूंगरपूर में तो महां ट्रेन हैं तो कनेक्टिविटी बहुत कम है राजिस्तान में देखा जाए तो मेरे को उद्यपूर आना पड़ता है उद्यपूर में भी एक ट्रेन चलती थी खजराओ से उद्यपूर वह भी बंद कर दी गई है तो मुझे रात को स्टेशन पर रुखना पड़ा और सुभे वेट करन आपड़ा तब मैं को वो ट्रेन मिली तो मेरा तो यही है कि ट्रेनों को संचालन थोड़ा तीजी से करें जो रुकी ट्रेन थी उनको वापिस लाए और नई ट्रेन जोड़ी जाए